AVADH COMPUTER CENTRE की आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम आप सभी छात्रों को इंटरनेट टॉपिक के अंतर्गत ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में बताएंगे कि ट्रांसमिशन मीडिया क्या होता है और ये कितने प्रकार के हैं। तो चलिए हम क्लास को शुरू करते हैं। आप जैसा कि थंबनेल में देख ही रहे होंगे कि ट्रांसमिशन मीडिया क्या है, इसके प्रकार क्या है, टाइप्स ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया, और इसमें हम जानेंगे गाइडेड मीडिया क्या है, जिसको हम फिजिकल मीडिया भी कहते हैं, साथ साथ हम बाउंडेड मीडिया भी कहते हैं, या हम इसको वायर्ड मीडिया भी कहते हैं। इसका कई नाम है, इसको कई तरह से पूछा जाता है। गाइडेड मीडिया पूछ लिया गया, फिजिकल मीडिया पूछ लिया गया, ठीक है, या आपका जो है बाउंडेड मीडिया पूछ लिया गया, तो कई नाम से पूछा जाता है। तो इसमें हमारा आता है twisted pair cable, coaxial cable और Fiber Optics Optics Cable आता है। अनगाइडेड मतलब लॉजिकल यानी कि वायरलेस या अनबाउंडेड, हम वायरलेस भी कह सकते हैं या अनबाउंडेड भी कह सकते हैं। तो इसके अंतर्गत आपका रेडियो वेव, Microwave और इंफ्रारेड जो है वेव आता है। तो चलिए हम इनके बारे में जानते हैं कि ये क्या है और किस लिए यूज किए जाते हैं। ट्रांसमिशन मीडिया क्या है? ट्रांसमिशन मीडिया सूचना को सेंडर से रिसीवर तक, सूचना को सेंडर से रिसीवर तक पहुंचाने का एक रास्ता होता है। जो ट्रांसमिशन मीडिया है ये सूचना को, इंफॉर्मेशन को सेंडर से रिसीवर तक पहुंचाने का एक क्या होता है, रास्ता होता है। और ये दो प्रकार का है, एक वायर्ड है जिसको हम फिजिकल बोल सकते हैं, गाइडेड बोल सकते हैं, ठीक है, वायर्ड यानी फिजिकल या गाइडेड हो गया, या हम इसको बाउंडेड मीडिया भी कह सकते हैं। और दूसरा आपका वायरलेस, दूसरा क्या है, वायरलेस है, जिसको हम लॉजिकल कह सकते हैं या जो है अनबाउंडेड भी कह सकते हैं। तो यहां पे आपको बताया गया है ट्रांसमिशन मीडिया ये दो प्रकार के, गाइडेड और अनगाइडेड, यानी वायर्ड और वायरलेस, बाउंडेड अथवा अनबाउंडेड, ठीक, या हम फिजिकल भी कह सकते हैं और लॉजिकल भी कह सकते हैं, फिजिकल और लॉजिकल। अब है गाइडेड में आपका ट्विस्टेड पेयर, कोएक्सियल और फाइबर ऑप्टिक, और इसमें है रेडियो वेव, Microwave और इंफ्रारेड। तो चलिए हम गाइडेड मीडिया के बारे में जानेंगे। गाइडेड मीडिया मतलब वायर्ड, गाइडेड मीडिया का मतलब क्या होता है, वायर्ड। तो वो ट्रांसमिशन मीडिया जिसमें दो डिवाइस के मध्य, वो ट्रांसमिशन मीडिया जिसमें दो डिवाइस के मध्य फिजिकल मेथड कनेक्शन जो है, फिजिकल मेथड जैसे कि केबल या वायर के द्वारा होता है। जो हमारा डेटा ट्रांसमिशन होता है वो फिजिकल माध्यम मतलब कि तार अथवा केबल के माध्यम से जो है होता है, उससे हम वायर्ड ट्रांसमिशन मीडिया कहते हैं। क्या कहते हैं, वायर्ड ट्रांसमिशन मीडिया कहते हैं, जिसमें तार और केबल के माध्यम से हमारा डेटा ट्रांसमिट होता है, उससे हम क्या कहते हैं, फिजिकल सॉरी फिजिकल मीडिया भी कह सकते हैं, और साथ ही साथ हम वायर्ड भी कह सकते हैं, साथ ही साथ हम इसको क्या कह सकते हैं, बाउंडेड मीडिया भी कह सकते हैं।
इसे गाइडेड मीडिया भी कहा जाता है और ये निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, Coaxial Cable, Fiber Optics और ट्विस्टेड पेयर केबल। तो चलिए हम सबसे पहले जानेंगे इसमें Coaxial Cable के बारे में और इसके पहले हम जानेंगे इसमें ट्विस्टेड पेयर के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम ट्विस्टेड पेयर केबल के बारे में जानेंगे। ट्विस्टेड पेयर केबल क्या है? वायर्ड मीडिया का यह पहला टाइप है। वायर्ड मीडिया का यह पहला टाइप है। ट्विस्टेड पेयर केबल, ट्विस्ट का मतलब होता है मोड़। ट्विस्ट का मतलब क्या होता है? मोड़। That means इस केबल के अंदर दो अलग अलग वायर एक दूसरे के साथ ट्विस्ट रहता है, मतलब मोड़ा रहता है। इस मीडिया के अंदर क्या होता है, इस केबल के अंदर दो अलग अलग तार एक दूसरे के साथ ट्विस्ट रहता है, मतलब मुड़ा रहता है, जिसको हम पेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? पेयर कहा जाता है, जोड़ा कहा जाता है। और इस तरह के चार अलग अलग पेयर इस एक केबल के अंदर रहता है, जो कि इस इमेज में भी आप देख सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं चार तार है जो कि डबल डबल यानी पेयर है, जोड़ा है, दो दो तारों का जोड़ा है। देख सकते हैं इस केबल का इस्तेमाल नेटवर्क या इंटरनेट की सिग्नल को सेंड करने और रिसीव करने के लिए प्रयोग किया जाता है। प्रयोग किस लिए किया जाता है? इस केबल का प्रयोग इस नेटवर्क या इंटरनेट की सिग्नल को सेंड या रिसीव करने के लिए किया जाता है। टेलीफोन लाइन अगर आपने देखा होगा कहीं पे, टेलीफोन लाइन अगर जो देखा होगा सड़क के किनारे जो है गई है, कहीं कहीं पे जो है खुदाई में उस कट भी गई है, तो वहां पे अगर आप उस तार को देखोगे तो एक मोटा तार होता है, उसमें बहुत सारे तार होते हैं और दो दो तारों का वहां पे जोड़ा होता है। ठीक है, तो टेलीफोन लाइन वाला जो तार है वो आपका वहां पे ट्विस्टेड पेयर केबल का ही यूज किया जाता है। यहां पे आप चित्र में भी देख सकते हैं। इसके बाद है Coaxial Cable, जो कि आप यहां चित्र में भी देख सकते हैं। और इसी तरह आपका डीटीएच का तार होता है। क्या होता है? डीटीएच का जो तार होता है, जो एंटीना से आपके सेटअप बॉक्स में आता है, वो जो तार होता है वो Coaxial Cable ही होता है। Coaxial Cable का इस्तेमाल बेसिकली केबल टीवी और एनालॉग टेलीविजन के डेटा सिग्नल को डेस्टिनेशन में सेंड करने के लिए किया जाता है। इस केबल को बनाने का स्ट्रक्चर थोड़ा अलग है, मतलब इस केबल की आउटर पोर्शन में प्लास्टिक की कवरिंग रहता है। आउटर मतलब बाहर, सबसे बाहर आप देखते हैं चाहे ब्लैक या व्हाइट का जो है कवरिंग होता है। और अंदर दो अलग अलग इंसुलेटर, अंदर दो अलग अलग इंसुलेटर होते हैं जो मेटालिक सील्ड और डाइइलेक्ट्रिक सील्ड रहता है। मेटालिक सील्ड और मेटालिक सील्ड का मतलब आपका ये हो गया, ठीक है, और ड्राई डाइइलेक्ट्रिक इंसुलेटर मतलब ये हो गया। और उसके बाद रहता है कॉपर का वायर जो सिग्नल को डेस्टिनेशन में सेंड करता है। इस Coaxial Cable को दो अलग अलग टाइप्स भी हैं, बेस बैंड मोड और दूसरा ब्रॉडबैंड मोड। तो यहां पे इसके दो प्रकार हैं। तो यहां पे आपने देखा हो जो डीटीएच का तार होता है उसमें एक अंदर एक पतला तार होता है, ठीक, उसके ऊपर क्या होता है, प्लास्टिक का एक मोटा कवर होता है। फिर उसके ऊपर, उस प्लास्टिक कवर के ऊपर क्या होता है, उस एक फाइल लगी होती है, पन्नी जैसा लगा होता है। फिर उसके ऊपर जाली नुमा तार होता है, उसके ऊपर जाली नुमा तार होता है। और जाली नुमा तार मतलब ये हो गया। और इस जाली नुमा तार के ऊपर भी क्या होता है, प्लास्टिक का कवरिंग होता है।
तो यहां पे दो कंडक्टर, एक इनर कंडक्टर और आउटर कंडक्टर, मतलब इनर का मतलब ये हो गया, आउटर का मतलब ये हो गया। तो दो कंडक्टर होते हैं जो डेटा को क्या करते हैं, सेंड और रिसीव करते हैं। तो इसके बाद है Fiber Optics. Fiber Optics क्या है? ये केबल ग्लास या प्लास्टिक की बनी होती है। जो आपका Fiber Optics है ये ग्लास अथवा प्लास्टिक की बनी होती है, जिन्हें ऑप्टिकल फाइबर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑप्टिकल फाइबर भी कहते हैं। ये केबल सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान प्रकाश के माध्यम से ले जाती है। इसमें जो है जो सूचना है वो प्रकाश के माध्यम से ट्रांसमिट होती है एक स्थान से दूसरे स्थान तक। ये केबल लंबी दूरी के लिए डिजाइन की जाती है। फाइबर ऑप्टिक केबल सबसे फास्टेस्ट डेटा ट्रांसफरिंग मीडिया है, सबसे तेज जो है डेटा को ट्रांसमिट करती है। ये केबल लाइट की स्पीड में डेटा को डेस्टिनेशन में सेंड करता है। लाइट की स्पीड तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है। बहुत तेजी से जो है डेटा हमारा ट्रांसमिट होता है। तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड डेटा जो है ट्रांसमिट करता है। मतलब इस केबल के डेटा को एक सेकेंड में तीन लाख किलोमीटर भेजने में ये सक्षम है ये केबल। आजकल आपने सुना होगा जियो फाइबर या एयरटेल फाइबर, ये जो है इंटरनेट कनेक्शन भी मिल रहा है। तो जहां जहां जो है इन्होंने जैसे ये जियो है या एयरटेल है, ये क्या है, ये जो है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है। क्या है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, इंटरनेट सेवा प्रदाता है। तो ये जो है आ, आपको हाई स्पीड नेट देने के लिए आपके गांव में, आपके शहर में Fiber Optics मतलब फाइबर ऑप्टिकल जो है केबल बिछा रहे हैं। तो जहां जहां केबल बिछ गई है वहां वहां जो है इनका नेट चालू हो गया, जियो फाइबर या जो है एयरटेल फाइबर। और यहाँ जो फाइबर ऑप्टिकल है, जो ये कनेक्शन है, अगर आप इस कनेक्शन को लेते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा स्पीड मिलती है और नेट भी सस्ता है। अगर हम बाहर से जो कनेक्शन लेते हैं उस तरह से अंटीना वाला या इस तरह का, तो उससे जो है काफी सस्ता पड़ता है आपका, ये काफी ज्यादा स्पीड मिलती है। आने वाले समय में जो डीटीएच है या जो है उस तरह के जो कनेक्शन है वो सब हट जाएंगे टेलीविजन वगैरह के लिए, डायरेक्ट जो है आप इंटरनेट से कनेक्ट होकर जो है सारी चीजें देखेंगे। तो ये हो गया फाइबर ऑप्टिकल। अब आगे हम पढ़ेंगे वायरलेस। क्या पढ़ेंगे? अभी तो हम वायर्ड पढ़ रहे थे, अब हम वायरलेस यानी लॉजिकल मतलब कि अनबाउंडेड जो है मीडिया के बारे में जानेंगे। तो अब है वायरलेस यानी अनगाइडेड मीडिया। वायरलेस मतलब कि अनगाइडेड मीडिया। तो ये क्या है? अनगाइडेड मीडिया का मतलब होता है वायरलेस। अनगाइडेड मीडिया का मतलब क्या होता है? वायरलेस या अनबाउंडेड मीडिया भी इसे हम कहते हैं। डेटा डेस्टिनेशन में सेंड करने के लिए ये किसी भी तरह के फिजिकल मीडियम का इस्तेमाल नहीं करता। यहां पे तार अथवा केबल का यूज नहीं होता है डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए।
तो इस्तेमाल नहीं करता। और इस गाइडेड मीडिया का भी तीन मेजर टाइप है, रेडियो वेव, Microwave और इंफ्रारेड। मतलब ये भी तीन प्रकार के हैं, रेडियो वेव, Microwave और इंफ्रारेड। तो चलिए हम इनके बारे में भी हम जानेंगे। सबसे पहले जानेंगे रेडियो वेव्स क्या है। रेडियो वेव्स क्या है? इनकी आवृत्ति तीन किलो हर्ट्ज से लेकर एक गीगा हर्ट्ज तक होती है। तीन किलो हर्ट्ज से लेकर एक गीगा हर्ट्ज तक होती है। इन्हें आसानी से स्थापित किया जा सकता है तथा इनका एटेन्यूएशन इतना उच्च होता है। रेडियो तरंगे ज्यादातर ओमनी डायरेक्शनल होती है। ओमनी डायरेक्शनल का मतलब होता है सर्वदिशात्मक, चारों तरफ फैली हुई। तो इनकी जो तरंगे हैं ज्यादातर ओमनी डायरेक्शनल होती है। जब एक एंटीना रेडियो तरंगों को ट्रांसमिट करता है तो ये सभी दिशाओं में फैल जाते हैं, तो ये सभी दिशाओं में फैल जाते हैं। रेडियो तरंगों का प्रयोग टेलीविजन, मोबाइल तथा रेडियो के कम्युनिकेशन में होता है। कहां पे होता है? मोबाइल, रेडियो, टेलीविजन के कम्युनिकेशन में होता है। इनमें एक रेडियो ट्यूनर भी होता है। क्या होता है? रेडियो ट्यूनर भी होता है, जो कि रेडियो तरंगों को रिसीव करता है तथा स्पीकर में इन तरंगों को मैकेनिकल वाइब्रेशन में बदल देता है, मैकेनिकल वाइब्रेशन में बदल देता है, जिससे हम स्पीकर से आवाज सुनते हैं। इस मीडिया की डेटा ट्रांसफर करने की स्पीड तीन किलो हर्ट्ज लेकर एक गीगा हर्ट्ज है और इसके उदाहरण है एएम और एफएम रेडियो। आपने रेडियो तो देखा होगा, उसमें आप एफएम ट्यूनिंग करते हैं, ठीक है। तो वो जो भी है वो रेडियो वेव्स के माध्यम से आपको जो है सिग्नल मिलता है और आप जो है आ, कोई भी चैनल बाजा से जो है सुनते हैं। इसके बाद है Microwave. क्या है? Microwave. तो इसमें सूचना का ट्रांसमिशन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों द्वारा किया जाता है। इसकी वेवलेंथ को सेंटीमीटर में मापा जाता है। किसमें मापा जाता है? सेंटीमीटर में मापा जाता है। इसकी आवृत्ति इसकी आवृत्ति एक गीगाहर्ट्ज से अधिक होती है। इसकी आवृत्ति एक गीगाहर्ट्ज से अधिक होती है तथा ये अनेक प्रकार के ट्रांसमिट से निर्मित होती है। Microwave का प्रयोग खाना पकाने तथा मोबाइल आदि में किया जाता है। आपने सुना होगा Microwave खाना पकाने में इस्तेमाल होता है। तो Microwave का प्रयोग जो है खाना पकाने तथा मोबाइल आदि में किया जाता है तथा वाईफाई में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इस मीडिया की डेटा ट्रांसफर करने की स्पीड एक गीगाहर्ट्ज लेकर 300 गीगाहर्ट्ज तक है और इसके एग्जाम्पल है मोबाइल फोन, कम्युनिकेशन और टेलीविजन डिस्ट्रीब्यूशन। अब हमारा जो अगला है वो है इंफ्रारेड वेव। क्या है? इंफ्रारेड वेव। तो ये एक विशेष प्रकार, विशेष तरंग दैर्घ्य का विद्युत चुंबकीय विकिरण होता है जिन्हें हम इंफ्रारेड कहते हैं। क्या कहते हैं? इंफ्रारेड कहते हैं। इन तरंगों को मनुष्य देख नहीं सकता। इंफ्रारेड को जो है मनुष्य देख नहीं सकता, परंतु स्किन में हीट के रूप में महसूस अवश्य कर सकता है। स्किन में हीट के रूप में महसूस अवश्य कर सकता है। इनका प्रयोग टीवी रिमोट कंट्रोल, जो आपका रिमोट होता है उसमें इंफ्रारेड होता है। वायरलेस लाइन, सीसीटीवी या मिसाइल गाइडेंस सिस्टम आदि में किया जाता है। सन 1800 में सर्वप्रथम सर विलियम हर्शेल ने इंफ्रारेड को विकसित किया था।
तो आज की क्लास में हमने आपको ट्रांसमिशन मीडिया क्या है इसके बारे में बताया, हमने आपको बताया गाइडेड मीडिया क्या है, अनगाइडेड मीडिया क्या है, बाउंडेड मीडिया क्या है, अनबाउंडेड मीडिया क्या है, वायर्ड मीडिया क्या है, वायरलेस मीडिया क्या है, फिजिकल मीडिया क्या है, लॉजिकल मीडिया क्या है, ये सब हमने आपको बताया है। साथ ही साथ हमने आपको बताया कि जो हमारा ट्रांसमिशन मीडिया है कितने प्रकार का है, ठीक है, और उनके कितने प्रकार हैं। जैसे हमने आपको वायर्ड के अंदर क्या क्या बताया, वायर्ड मतलब कि फिजिकल मीडिया में हमने आपको बताया coaxial cable, twisted pair cable और Fiber Optics के बारे में। साथ ही साथ हमने वायरलेस में आपको क्या बताया, Microwave, रेडियो वेव और इंफ्रारेड वेव के बारे में बताया है। आशा करते हैं क्लास समझ में आई होगी। तो अगले क्लास में हम एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।